देर शाम भागलपुर जीरो माइल थाना में एक व्यक्ति बदहवास स्थिति में पहुंचा और खुद का banka nawada ओपी के कोतवाली गांव के गल्ला व्यवसायी बलराम सिंह के रूप में अपना परिचय देते हुए कहा कि गांव के ही तीन लोगों के द्वारा जमीनी विवाद में उसका अपहरण कर लिया गया था और अपहरणकर्ता उसे चार पहिया वाहन से विक्रमशिला सेतु से होकर कहीं बाहर ले जाने के फिराक में थे। इसी बीच पुल पर जाम रहने के कारण अपहरणकर्ता जीरो माइल चौक के पास गाड़ी को लगाकर जाम देखने गए और मौका पाकर वह अपहरणकर्ताओं के चुंगल से फरार होकर जीरो माइल थाना पहुंचा है। मामले की गंभीरता को देखते हुए थाना प्रभारी ने तुरंत ही अपहरणकर्ताओं को पकड़ने के लिए पुलिस बल के साथ धावा बोला, लेकिन तब तक अंधेरे का लाभ उठाकर सभी अपराधी फरार हो चुके थे। जीरो माइल पुलिस ने बलराम सिंह के परिजन और banka पुलिस को इसकी सूचना दी, जिसके बाद देर रात banka पुलिस गल्ला व्यवसायी को अपने साथ लेकर banka चली गई। हम आपको बता दें, बलराम सिंह की पत्नी सुनैना देवी के दौरान nawada थाने में 7 जुलाई को जमीनी विवाद में अपने पति के अपहरण की रिपोर्ट लिखवाई गई थी। आपने वीडियो तो देख लिया होगा और इसके पीछे की कहानी भी आप समझ चुके होंगे। दरअसल सांसद कार्यालय का बोर्ड लगाकर जो स्कॉर्पियो गाड़ी आप देख रहे हैं, वो गाड़ी भागलपुर के जदयू सांसद अजय मंडल की है। साहब सांसद हैं और वह भी बिहार के सत्ताधारी दल के, तो फिर नियम और कायदा कानून तो उनके ठेंगे पर है। सांसद जी भागलपुर समाहरणालय बैठक में भाग लेने आए और बैठक भी सड़क सुरक्षा को लेकर। बैठक के दौरान जिले के जिलाधिकारी से लेकर पुलिस कप्तान और डीटीओ भी मौजूद थे, लेकिन क्या मजाल जो कोई मोटर वाहन अधिनियम का धज्जियां उड़ाने वाले इन तस्वीरों को देखकर सांसद जी से सवाल करता। कानून के अनुसार गाड़ी के आगे और पीछे दोनों तरफ गाड़ी का नंबर प्लेट लगाना आवश्यक है, लेकिन सांसद जी तो गाड़ी पर ही कार्यालय खोल रखे हैं। इसे कहते हैं जब सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। भागलपुर समाहरणालय परिसर स्थित समीक्षा भवन में जिला स्तरीय समन्वय एवं अनुश्रवण समिति की बैठक आयोजित की गई। सांसद अजय मंडल की अध्यक्षता में आयोजित बैठक के दौरान नाथनगर से राजद विधायक मोहम्मद अली अशरफ सिद्दीकी, सुल्तानगंज से जदयू विधायक प्रोफेसर ललित नारायण मंडल, महापौर सीमा शाह, जिला परिषद अध्यक्ष टुनटुन शाह, जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन, सीनियर एसपी निताशा गुड़िया, जिला परिवहन पदाधिकारी मोहम्मद परवेज अख्तर, डीडीसी सुनील कुमार सहित जिले के सभी अधिकारी मौजूद थे। बैठक के दौरान जर्जर हो चुके राष्ट्रीय राजमार्ग, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, जिला औद्योगिक नवप्रवर्तन योजना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, मनरेगा योजना और मुख्यमंत्री उज्ज्वला योजना सहित कई विकास योजनाओं पर जनप्रतिनिधियों ने अपने विचार रखे। इस दौरान विकास कार्यों में तेजी लाने का दिशा निर्देश भी अधिकारियों को दिया गया।
माननीय सदस्यगण का जो भी आदेश आया जिस टाइप में उसी टाइप में दिशा निर्देश दिया गया।
हम्म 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 हम्म।
कई प्रगति जो रुका हुआ कार्य था उनको अविलंब पूरा करने का आदेश दिया जाए।
वैश्विक महामारी कोरोना संक्रमण के कारण कई महीनों से स्कूल, कॉलेज एवं तकनीकी संस्थान बंद थे। आज से कॉलेज एवं तकनीकी संस्थान खुल गए हैं। महाविद्यालयों में इंटर और ग्रेजुएशन के छात्राओं की कक्षाएँ शुरू हो गई। सभी कॉलेजों में विद्यार्थियों, शिक्षक और कर्मचारियों के लिए कोरोना गाइडलाइन के अनुसार पठन पाठन कार्य किए जाने का दिशा निर्देश जारी किया गया है और जो विद्यार्थी टीकाकरण कराकर नहीं आए हैं वैसे विद्यार्थियों को क्लास में प्रवेश करने नहीं दिया जा रहा है। वहीं 50 प्रतिशत उपस्थिति के साथ क्लास प्रारंभ किया गया है। Bhagalpur ज़िले के TNB college, Marwari college, Sundarwati महिला कॉलेज, सबौर महाविद्यालय, झुंझुनवाला महाविद्यालय, आईटीआई कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज सहित सभी महाविद्यालय में कोरोना गाइडलाइन के अनुसार वर्ग प्रारंभ हुआ। वहीं दूसरी तरफ़ सुंदरवती महिला महाविद्यालय के छात्राओं की संख्या में काफ़ी कमी देखी गई। एसएम कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर रमन सिन्हा ने बताया कि हम सबों ने कोविड 19 के पूरे प्रोटोकॉल को ध्यान में रखा है और जो भी बच्चे वैक्सीन लेकर आ रहे हैं उन्हें ही क्लास में आने की इजाज़त दी जा रही है। आज पहला दिन था, महीनों बाद महाविद्यालय खुला है। बच्चों की संख्या आज काफ़ी कम थी। वैश्विक महामारी कोरोना से सभी डरे हुए हैं। बच्चे धीरे धीरे आएँगे और उनकी पढ़ाई में जो कमी आई है उसे जल्द से जल्द ठीक किया जाएगा। आगे परीक्षा को लेकर भी ऊपर से जैसा आदेश आता है उस तरह से परीक्षा ली जाएगी। Bhagalpur में जदयू पार्टी में घमासान मच गया है और 22 सक्रिय जदयू नेताओं ने अपने अपने पद से इस्तीफा देते हुए पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा, राष्ट्रीय अध्यक्ष आरसीपी सिंह और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अपना त्याग पत्र भेज दिया है। नाराज़ नेता Bhagalpur जिला अध्यक्ष को बदलने की मांग कर रहे हैं। इससे पहले सभी जदयू के नेता Bhagalpur कचहरी परिसर में एकत्र हुए और बैठक कर जदयू जिला अध्यक्ष के खिलाफ रणनीति बनाई। इस दौरान Bhagalpur के पूर्व युवा जदयू जिला अध्यक्ष ब्रजकिशोर सिंह ने कहा कि जिला सचिव के पद पर आसीन थे। नवनिर्वाचित जदयू जिलाध्यक्ष पंचम श्रीवास्तव पर संगीन आरोप लगाते हुए युवा जदयू के पूर्व जिलाध्यक्ष ने कहा कि वर्तमान जिलाध्यक्ष पाँच वर्ष में तीन पार्टी बदलकर जदयू में शामिल हुए और उन्हें जिला अध्यक्ष बना दिया गया। पंचम श्रीवास्तव चाटुकारों से घिरे रहते हैं और पार्टी विरोधी कार्य करने वालों को महासचिव और जिला कमेटी का सदस्य बनाया गया है, जिससे पार्टी की छवि धूमिल हो रही है। साथ ही ज़िले के वरिष्ठ कार्यकर्ताओं ने पार्टी के शीर्ष नेतृत्व को अपना त्याग पत्र देते हुए जिला अध्यक्ष बदलने की मांग की है, जिससे पार्टी की साख आम लोगों के बीच मज़बूत हो सके। ब्रजकिशोर सिंह ने यह भी कहा कि पार्टी जब तक पंचम श्रीवास्तव को पद से नहीं हटाती, तब तक सभी उनका पुरजोर विरोध करते रहेंगे।
इन लोगों को प्रदेश में जगह मिलनी चाहिए, लेकिन चाटुकार यह तीन चार पाँच बरस के अंदर में इन्होंने तीन पार्टियाँ बदल चुके।
कांग्रेस गए, फिर जदयू आए, फिर भाजपा गए, आज कांग्रेस से फिर जो हम लोग के भाजपा से आए।
इसका दोषी आप किसे मान रहे हैं? इसका दोषी किसे मान रहे हैं आप?
दोषी दोषी या इनको मानते हैं। जब पार्टी की बैठक हो रही थी और हम लोग को एनडीए का चुनाव गठबंधन का हो रहा था, अजीत शर्मा जी यहाँ से चुनाव लड़ रहे थे, उस वक्त इन्होंने भागने का काम किया है। और यही नहीं, पंचम श्रीवास्तव जी के कमेटी में जो अभी कमेटी में बनाया गया है महासचिव और सदस्य, जो अभी लक्ष्मीकांत मंडल जी नाथनगर के विधायक में चुनाव लड़े थे, उसमें भी उन्होंने नीतीश कुमार का झंडा बैनर फाड़ने का काम किया है और उनको इन्होंने अपने पार्टी में तवज्जो दिया है।
नौगछिया पुलिस ने देर रात गुप्त सूचना के आधार पर नौगछिया थाना क्षेत्र के उजानी गांव में मोहम्मद सलीम के घर छापेमारी करते हुए बड़ी संख्या में गांजा, एक देसी कट्टा, दो जिंदा कारतूस और दो मोबाइल बरामद किया है। पुलिस के आने का भनक लगते ही गांजा तस्कर अंधेरे का फायदा उठाकर मौके से फरार हो गया। नौगछिया पुलिस कप्तान सुशांत कुमार सरोज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि उन्हें यह गुप्त सूचना मिली कि गांजा के कारोबारी मोहम्मद सलीम के द्वारा भारी मात्रा में गांजा व अन्य मादक पदार्थों का भंडारण अपने घर पर किया गया है, जिसके बाद मामले के उद्भेदन को लेकर उनके द्वारा एक विशेष टीम का गठन प्रशिक्षु पुलिस उपाधीक्षक अशोक कुमार के नेतृत्व में किया गया, जिसमें नौगछिया थाना अध्यक्ष Bharat Bhushan, sub inspector Rajesh Kumar Ram, Naugachia DIU team एवं सशस्त्र बल के जवान शामिल थे। टीम ने मोहम्मद सलीम के रूप में पलंग के नीचे छुपा कर रखा गया अवैध गांजा, पलंग के ऊपर आग्नेयास्त्र एवं सलीम का दो मोबाइल भी अपने कब्जे में ले लिया। वहीं पुलिस के आने की भनक लगते ही मोहम्मद सलीम मौके से फरार होने में सफल रहा। मामले को लेकर नौगछिया थाने में एनडीपीएस एक्ट दर्ज किया गया है। हम आपको बता दें, इससे पूर्व भी मोहम्मद सलीम पर एनडीपीएस एक्ट के तहत नौगछिया थाने में मामला दर्ज है।
हम लोग उससे पता करने की कोशिश करेंगे कि ये इसका बैकवर्ड लिंकेज यानी कि कहाँ से लाने लाता है या फिर किससे ये लोग बेचता है। तो हम लोग कोशिश करेंगे मोबाइल के थ्रू भी और अन्य स्रोत से जानकारी भी मिलते।
कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता और भागलपुर विधायक अजीत शर्मा ने दावा किया है कि केंद्रीय मंत्रिमंडल विस्तार के बाद जदयू में खींचतान का दौर जारी है। कांग्रेस विधायक ने कहा कि मंत्रिमंडल विस्तार में जदयू के तीन लोगों को केंद्रीय मंत्री बनाए जाने की बात चल रही थी, लेकिन ऐन वक्त पर जदयू कोटे से सिर्फ आरसीपी सिंह को मंत्री बनाया गया, जिससे पार्टी के कद्दावर नेता ललन सिंह काफी नाराज चल रहे हैं, जिसको देखते हुए जदयू नेता उपेंद्र कुशवाहा घंटों ललन सिंह का मान मनोबल करते दिखे। पार्टी में खींचतान के बीच कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता ने एक बार फिर से जदयू पर डोरे डालते हुए महागठबंधन के साथ मिलकर बिहार का विकास करने के लिए सरकार बनाने का निमंत्रण भी दे डाला।
मुझे भी आश्चर्य है कि जब 2019 में एनडीए की सरकार बनी केंद्र में तो हुआ था कि जदयू के दो तीन मंत्री बनेंगे, फिर वहाँ एक मंत्रिमंडल शायद मिला, जब सुनने में आया तो फिर वो लोग कोई बने नहीं। इस बार फिर बनने की बात आई, तीन नाम बहुत ही लोगों को जोर जोर से चर्चाएँ थी, बना सिर्फ एक, वो बने आरसीपी सिन्हा जी। और आदरणीय ललन सिंह जी भी शायद नाम था लेकिन वो बने नहीं, वो तो दिल्ली से वापस आए। और मैंने परसों देखा है कि आदरणीय ललन सिंह जी, आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी अध्यक्ष है, दोनों घंटों बात की है रूम कमरे बंद करके, और माननीय मुख्यमंत्री इस पर कुछ बोल नहीं रहे हैं। निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं जदयू में कुछ ना कुछ हो रहा है, आने वाला वक्त बताएगा। और मैं तो कहूंगा कि अगर बिहार का विकास आप एनडीए भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं कर सकते हैं, आप पहले भी महागठबंधन की सरकार में थे और आपने विकास किया है, अभी कोई विकास नहीं हो रहा है। कोविड नाइन्टीन में जो संक्रमित लोग हैं उनका इलाज सही ढंग से नहीं हुआ है।
अमरपुर शहर में लॉ एंड ऑर्डर की अपराधियों द्वारा खुलेआम धज्जियाँ उड़ाई जा रही है। इन अपराधियों को पुलिस का खौफ बिल्कुल भी नहीं रह गया है, जिसका जीता जागता उदाहरण विगत तीन दिनों से शहर में देखी जा रही है। अज्ञात चोरों ने शुक्रवार की रात्रि अस्पताल के समीप सुभाष पंजियारा के घर को अपना निशाना बनाते हुए जमकर लूटपाट किया, तो वहीं शनिवार की रात्रि पुराने अस्पताल के क्वार्टर में रह रहे स्वास्थ्यकर्मी विकास तिवारी के घर को अपना निशाना बनाया। मामले में गृहस्वामी अपने घर में ताला लगाकर बाहर गए थे। पुलिस अभी दोनों मामलों का उद्भेदन भी नहीं कर पाया था कि चोरों ने पुलिस प्रशासन को खुलेआम चुनौती देते हुए बीती रविवार की रात्रि धरानी गांव के समीप बलुआ मैदान पर बनी एक मकान में जमकर लूटपाट किया। मामले में गृह स्वामी बम्बई गए हुए थे, जबकि घर की महिला प्रिया देवी घर में ताला लगाकर अपने मायके रजौन गई हुई थी। मामले को लेकर प्रिया देवी ने बताया कि सोमवार के दिन जब अमरपुर स्थित अपने घर आए तो घर का सारा सामान बिखरा पड़ा हुआ था। दो अलमारी टूटी हुई थी और अलमारी में रखे साढ़े पाँच लाख नकद, सात लाख के जेवरात एवं कीमती कपड़े व बर्तन लेकर चोर फरार हो गए थे। पीड़ित महिला ने बताया कि जमीन खरीदने को लेकर पैसे का इंतजाम करके अलमीरा में रखा था। पीड़ित महिला ने थाने में लिखित आवेदन देकर चोरी हुए सामान की बरामदगी की गुहार लगाई है। वहीं दूसरी तरफ विगत तीन दिनों से अमरपुर शहर में हो रही चोरी की घटना से शहरवासियों में पुलिस की कार्यशैली पर असंतोष देखा जा रहा है। शहरवासी खुद को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। हालांकि मामले को लेकर थानाध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली ने बताया कि जल्द ही चोरी की घटना का उद्भेदन करते हुए चोरी में शामिल गिरोह को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। जगदीशपुर प्रखंड में पंचायत शिक्षक चयन की प्रक्रिया प्रखंड विकास पदाधिकारी तरुण केसरी एवं प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी रामजी राय के आधिकारिक निर्देशन में आयोजित की गई, जो शांतिपूर्वक संपन्न हो गया। पंचायत शिक्षक चयन के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया लोकनाथ हाई स्कूल जगदीशपुर परिसर में किया गया, जिसमें हबीबपुर पंचायत के नगर पंचायत में शामिल किए जाने के कारण वहां की प्रक्रिया अगस्त माह में संपन्न कराया जाएगा। जगदीशपुर प्रखंड के आठ पंचायत में कुल सात सीट सामान्य और तेरह सीट उर्दू के लिए चयन होना था, जिसमें सनहौली पंचायत में दो में से दो सीट का चयन हो गया। बैजानी पंचायत में दो में से दो सीट का चयन हुआ, जहां उर्दू शिक्षक के लिए कोई भी आवेदन नहीं आया हुआ था। सैनो पंचायत में एक शिक्षक के चयन में एक शिक्षक का चयन किया गया। इमामपुर पंचायत में दो शिक्षक में दो शिक्षक का चयन किया गया। शाहजंगी पंचायत में चार शिक्षक में चार शिक्षक का चयन हुआ और दो शिक्षक अनुपस्थित पाया गया। चांदपुर पंचायत में दो सीट में एक उर्दू का खाली रहा और एक का चयन हुआ। पुरैनी दक्षिणी में तीन सीट में तीन सीट का चयन हो गया। पुरैनी उत्तरी पंचायत में एक सीट के विरुद्ध एक सीट का चयन किया गया। पीरपैंती प्रखंड कार्यालय के निकट किसी फॉर्म के निकट बिहार में 35 वर्षीय युवक का शव मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। मवेशी चराने और घास काटने जा रहे कुछ लोगों ने शव को देखा और शोर मचाया, जिससे आसपास के लोग इकट्ठा हो गए। लोगों ने इसकी सूचना पीरपैंती पुलिस को दी। सूचना पाकर थाना अध्यक्ष संजय कुमार सत्यार्थी व अन्य अधिकारी मौके पर पहुंचे। इस दौरान मृतक के परिजन भी घटनास्थल पर पहुंचे। मृतक की पहचान पीरपैंती बाजार निवासी मिस्टर के रूप में की गई है। पीरपैंती थाना अध्यक्ष संजय कुमार सत्यार्थी ने बताया कि मृतक के ऊपर हत्या व चोरी के मामले दर्ज है, जिसमें यह जेल भी जा चुका है। पुलिस छानबीन में जुट गई है, हत्या के कारणों का पता लगा रही है। पुलिस ने सबको पोस्टमार्टम के लिए मायागंज भिजवा दिया है। ऑल इंडिया यूथ फेडरेशन के राष्ट्रव्यापी आह्वान पर पूरे प्रदेश में प्रधानमंत्री का पुतला दहन किया गया एवं प्रतिरोध मार्च निकाला गया। प्रतिरोध मार्च सनहौला डाकबंगला से निकलकर सनहौला बस स्टैंड चौक पहुंचकर संपन्न हुआ। प्रतिरोध मार्च के दौरान प्रधानमंत्री के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई और उसके बाद आक्रोशित कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री का पुतला फूका। इस दौरान एआईवाईएफ के कार्यकर्ताओं ने सरकार से बेरोजगार नौजवानों को रोजगार देने और बेरोजगारी भत्ते के रूप में दस हजार रुपये मासिक भत्ता देने, डीजल, पेट्रोल एवं रसोई गैस में मूल्य वृद्धि को वापस लेने की मांग भी की। कार्यक्रम का नेतृत्व पूर्व जिला परिषद और ऑल इंडिया यूथ फेडरेशन के राज्य अध्यक्ष संजीत सुमन के द्वारा किया गया।